हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग आज growth of nationalism chapter two history का उसके एमसीक्यूज़ कर रहे थे और फर्स्ट पार्ट मैं आपको ऑलरेडी दे चुकी हूँ। कुछ थोड़े से एमसीक्यूज़ और लेकर के मैं आई हूँ। सोने से पहले ये भी लगा ही लीजिए, मज़ा ही आ जाएगा आपको, ठीक है। और uh, मैं एक और चीज़ आपसे बोलूँगी कि प्लीज़ एमसीक्यू में प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, कुछ नहीं करना है आपको, रटना वटना कुछ नहीं है। एक रीडिंग ज़रूर ले लीजिएगा अपने चैप्टर की, ठीक है। जो भी एमसीक्यूज़ करा रही हूँ उसकी प्लीज़ एक रीडिंग बस कर लीजिएगा, सो that आपको पता चल जाएगा कि हाँ आप क्वेश्चन भी सॉल्व कर पा रहे हो और यहाँ वाले पार्ट से क्वेश्चन आ रहा है और ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वो क्लैरिटी ऑफ माइंड के लिए ज़रूरी है एक रीडिंग, ठीक है। और रेस्ट आप प्रैक्टिस करोगे। और मैं वीडियोस बहुत छोटी छोटे छोटे बना करके दे रही हूँ, छोटे टाइमलाइन के, इसलिए कि आप उसको कम से कम पाँच बार देख सको। आपने अगर मैप वाले वीडियो देखे होंगे तो मैंने आपको फाइव रिवीजन वाला ट्रिक बताया हुआ है, तो आप पांच बार रिवीजन वाली ट्रिक फॉलो करो। छोटा वीडियो पांच बार देखोगे, एक घंटे में आपको पूरा सब कुछ खत्म हो जाएगा, वो भी एक घंटे से कम में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन है, ज्योतिबा फुले सत्य शोधक समाज, राजा राम मोहन राय किससे रिलेटेड थे? तो यहाँ पर हमको रिलेटेड देखना है कि ज्योतिबा फुले तो सत्य शोधक समाज से रिलेटेड थे, राजा राम मोहन रॉय जी किससे रिलेटेड थे? ऑप्शन ए है आपका आर्य समाज, ब्रह्म समाज, सत्य शोधक समाज या प्रार्थना समाज। सत्य शोधक तो ऑलरेडी दिया ही हुआ है, तो ये तो नहीं होगा, क्रॉस कर दीजिए। उसके अलावा ये तीन जो हैं, अब इन तीनों में से कौन से थे राजा राम मोहन राय का? इसमें था आपका ब्रह्म समाज, ठीक है। ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज किनका है आपका? ये राजा राम मोहन रॉय का है, ठीक है। बात समझ गए? तो आपका ये कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ये बी वाला करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है, अच्छा याद करने के लिए ना थोड़ा निमोनिक्स और कहानी की तरह याद करिएगा। कुछ रटने आप बैठोगे ना तो कुछ दिन रट पाओगे, फिर भूल जाओगे। कहानी की तरह याद करना, जैसे कि आप इसको याद कर सकते हो, मान लीजिए राम है, Ram is like Brahma to us, ठीक है, ही is so आदर्श, और इस तरीके से आप राम वाला और ब्रह्म ऐसे करके Ram is related to Brahma Samaj, ऐसे याद कर लो। ऐसे कुछ अपनी ट्रिक्स बनाते चले जाओ, ठीक है, हर चीज़ पे, और वो याद आ जाता है। आप जब पेपर दोगे ना आपको याद आ जाएगा, ठीक है। सो don't worry कि कैसे याद करें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Raja Ram Mohan Roy's Brahma Samaj was established in the year. अच्छा, आप ब्रह्म समाज बना कब था ये बताना है हमें। तो 1820, 1825, 1828, 1830, तो कौन से ईयर में बना था ये? ये आपका बना था 1828 में। Okay, 1828। Okay, option C is correct. Fine. Next question is the Satya Shodhak Samaj, society of seekers of truth was established in. ये ये आप by sorry in नहीं बाई। ओके, ये किसने इस्टेब्लिश की थी? अभी ऊपर ही हमने फर्स्ट क्वेश्चन में पढ़ा भी था। तो कौन थे ये आपके? ये थे आपके Jyotiba Phule. Option B is correct. ठीक है, तो सत्यशोधक समाज किससे रिलेटेड है? ज्योतिबा फुले। सत्य ज्योति, सत्य ज्योति, ऐसे करके याद कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who founded Sambad Kaumudi a journal in Bengali language. ठीक है, संवाद कौमुदी थी ना, वो कौन चला रहा था बंगाली लैंग्वेज में? तो वो किसकी थी बताइए? ईश्वर चंद्र विद्यासागर, दादाभाई नौरोजी, राजा राम मोहन रॉय, ज्योतिबा फुले। किसकी थी संवाद कौमुदी बताइए? तो वो थी आपकी राजा राम मोहन रॉय, यानी कि ये वाला ऑप्शन आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। संवाद राम, ठीक है, संवाद किसके साथ हो रहा है? राम के साथ हो रहा है। ओके, तो Sambad Kaumudi Raja Ram Mohan Roy, got it. Next question है, the year in which the Congress was established. Congress किस ईयर में आई थी? तो सबसे इजी क्वेश्चन है। कांग्रेस आईएनसी, आईएनसी कब फॉर्म हुई थी आपकी बताइए? 1885, 1856, 1898, 1886। तो आपकी जो आईएनसी थी वो फॉर्म हुई थी 1885, राइट। इसको तो रट लीजिए आप बैठ करके, ठीक है। INC was formed in 1885। Okay, next one is match the following, ठीक है। तो राजा राम मोहन रॉय, ज्योतिबा फुले, स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद, इनके जो भी मिशन है या फिर समाज इन्होंने बनाए थे उनसे आपको मैच करना है। राजा राम मोहन रॉय को अभी मैंने आपको याद कराया, राम ब्रह्मा से थे ना, तो राम का ये ब्रह्मा से रिलेट कर दो, ठीक है। राम मोहन रॉय ब्रह्म समाज से हो गए। ज्योतिबा फुले का भी अभी ऊपर आपने देखा था, ज्योति सत्या, तो ज्योति सत्य शोधक हो गए, ठीक है। उसके बाद कौन सा है? स्वामी विवेकानंद का कौन सा है? स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद। स्वामी विवेकानंद का आपका है रामकृष्ण मिशन, ठीक है। और स्वामी दयानंद जो बचा है आर्य समाज हो गया, ठीक है। दया आर्य, दया आर्य, ऐसे करके याद कर लो, कुछ मतलब ट्रिक बना लो कि मुझे मुंह पे बस आपकी वो चीज़ आ जाए, तुरंत ही आंसर आ जाए। तो दया जो है वो आर्य समाज है और विवेकानंद जी रामकृष्ण मिशन से, ठीक है। तो ये आपका ऐसे आप करेक्ट आप अपना चेक कर लीजिएगा, ठीक है, match of the match the following में। Next question is which of these was not, not पे बहुत ध्यान देना, ठीक है। जैसे ये लिखा हुआ है not a repressive policy of Lord Lytton. Lord Lytton की रिप्रेसिव पॉलिसी इसमें से कौन सी नहीं थी? नॉट, ठीक है, तो कौन सी नहीं थी इसमें से? Arms act, Ilbert bill, vernacular press act, grand Delhi Durbar. तो कौन सा था लॉर्ड लिटन का इससे रिलेटेड नहीं था जो? वो था आपका इल्बर्ट बिल, ठीक है, क्योंकि वो रिपन से रिलेटेड था, वो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया भी है, ठीक है, पार्ट वन में बताया है। तो प्लीज़ आप एमसीक्यूज़ के जितने भी वीडियोज़ हैं वो देख लीजिएगा, बहुत हेल्पफुल है। First chapter first war of independence के मैंने अप्रॉक्स हंड्रेड क्वेश्चंस कराए हैं, आप उनको कर लीजिएगा, वो शॉर्ट क्वेश्चन में भी हेल्प करेगा आपको, ठीक है। और बहुत छोटे छोटे ड्यूरेशन के वीडियोज़ हैं, बहुत बड़े मैंने बनाए ही नहीं हैं, आप एक घंटे में सारा देख सकते हो।
चलिए next question is by whom was the Indian National Congress founded in the year 1885? किसने 1885 में आईएनसी को फाउंड किया था वो बताना है हमें। डब्ल्यू सी बैनर्जी, दादा भाई नौरोजी, ए ओ ह्यूम या जस्टिस रनाडे। बहुत ईजी क्वेश्चन है, किसने किया था बताइए? ए ओ ह्यूम ने। ओके, ह्यूम ने किया था, ठीक है। He was like a human who formed INC, ऐसे करके कुछ याद कर लो। आईएनसी किसने फाउंड किया? ए ओ ह्यूम। ओके, ये सब बस याद करने के तरीके हैं, निमोनिक्स टाइप की चीज़ें हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है द फर्स्ट सेशन, और ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, उसके बाद मैं और भी लेकर के आऊँगी, तो इसको आंसर करिएगा। The first session of the Indian National Congress, first session of Indian National Congress held in 1885 was presided over by whom? किसने लिया था फर्स्ट सेशन? ओके, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो कौन था बताइए? आपका ऑप्शन है A O Hume, W C Banerjee, Dadabhai Naoroji या फिर बदरुद्दीन तैयब जी। ये क्वेश्चन सेम आपका लास्ट वीडियो में भी है, तो आप आंसर कर सकते हो, बताइए। तो इसका ऑप्शन करेक्ट होगा डब्ल्यू सी बैनर्जी, ठीक है। The first session of INC Congress held presided over by whom? W C Banerjee. तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं हम आपके साथ एमसीक्यूज़ में। ओके, हंड्रेड में हंड्रेड लाने हैं हिस्ट्री में, एमसीक्यूज़ तो छोड़ने ही नहीं है आपको, रटने की बात ही नहीं है। बात क्या है, बस कहानी है, कहानी को पढ़ना है और कहानी तो हमें बहुत अच्छे से दिमाग में बैठ जाती है, ठीक है। स्टोरी तो हमारे को बस पूछते रहो, स्टोरी तो हम तैयारी कर लेंगे, भले ही फॉर्मूला कोई याद ना रहे। तो हिस्ट्री में हंड्रेड लाना कोई मुश्किल बात है ही नहीं, स्टोरी टेलिंग है और आपके स्टेटमेंट्स या फिर जो आप सेंटेंसेस लिखते हो उसे बस अच्छे से फॉर्म करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। बाकी जो चीज़ें आपको याद नहीं हो रही हैं उसके लिए मैं आपको जो ट्रिक्स बताती जाती हूँ कि आप इसको ऐसे रिलेट करो, ऐसे निमोनिक्स बना लो, आप वैसे कर लो, डेफिनेटली आपको वहाँ पर याद आ ही जाएगा। ओके, चलिए ऑल द बेस्ट, फिर से मिलते हैं, बाय बाय।